जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 नवंबर और 28 नवंबर के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, क्या तिथि होगी, क्या ग्रहों का प्रभाव आपके जीवन पर होगा, जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में जानेंगे। करियर, नौकरी, व्यवसाय, शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी प्रकार की जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इन दो दिनों में कौन सी तिथि नक्षत्र आपके फेवर में होंगे, क्या-क्या तिथियां इस दौरान रहेंगी। 27 नवंबर शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि सुबह सात बजकर छियालीस मिनट तक अश्विनी नक्षत्र रहेगा। शुक्रवार का दिन है। इस दिन व्यतिपात नाम का योग बनेगा और इसके अलावा अगले दिन सुबह तक सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा और रवि योग भी बनेगा। चंद्रमा मेष राशि में रहेंगे, सूर्य वृश्चिक में है अनुराधा नक्षत्र में। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक है। 28 नवंबर शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है सुबह दस बजकर इक्कीस मिनट तक। उसके बाद चतुर्दशी लग जाएगी। भरणी नक्षत्र रहेगा। वरियान नाम का योग है, सुबह तक सर्वार्थ सिद्धि योग है और पूरा दिन रवि योग बनेगा। शनिवार का ये दिन है, चंद्रमा मेष राशि में है, सूर्य वृश्चिक राशि में, अनुराधा नक्षत्र में है और अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक रहेगा। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। इसके अलावा 28 नवंबर को बुध ग्रह भी अपनी राशि बदलेंगे। बुध का वृश्चिक राशि में प्रवेश होगा और ये बुधादित्य योग का निर्माण करेंगे, जो एक तरह का राजयोग ही होता है। तो ये जो समय होगा कई तरह से आपके लिए अनुकूल भी होगा और कुछ सावधानी भरा भी होगा। तो देखिए, आपके लिए जो चंद्रमा का गोचर है इन दोनों दिनों में अष्टम भाव में है। अष्टम भाव बदलाव का भाव होता है। अष्टम भाव में चंद्रमा पीड़ित माना जाता है, लेकिन अगर कुछ ग्रह ऐसे होते हैं जो उसकी पीड़ित को खत्म करते हैं तो कुछ अच्छे रिजल्ट्स भी देता है। तो किस तरह के आपको चंद्रमा यहाँ रिजल्ट देगा? तो देखिए, एक तो सबसे पहली चीज़ तो स्वास्थ्य के प्रति सावधानी रखनी है, क्योंकि ये आपके स्वास्थ्य को थोड़ा बहुत यहाँ परेशान कर सकता है। तो खुद को मानसिक रूप से स्वस्थ रखें और शारीरिक क्रियाओं को करते रहें। स्वास्थ्य को दुरुस्त बनाने के लिए योग ध्यान का सहारा लें। विद्यार्थियों के लिए ये समय अच्छा रहेगा।
जो जातक बाहर शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, अपने घर से दूर रह रहे हैं, उनके लिए काफ़ी अनुकूल यह समय है। आप अपने मन को पढ़ाई में लगाए रखने के लिए मेडिटेशन की ज़रूर हेल्प लें। आपके लिए ऐसा टाइम है कि अगर आप जितना फोकस अपनी पढ़ाई पर कर पाते हैं उसका आपको बड़ा अच्छा रिजल्ट देखने को मिल सकता है। बुध भी आपके तीसरे भाव में आ रहे हैं, तो आपको एक तो अपनी किस्मत से ज़्यादा मेहनत पर भरोसा करना चाहिए। आप अपनी किसी भी कार्य को पूरा करने के लिए अगर कड़ी मेहनत कर रहे हैं तो उसका रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। अगर आप बहुत ईमानदारी से काम करते हैं तो उसका रिजल्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा। आपके कामों का बड़ा अच्छा रिजल्ट भी ये दिलाएंगे। बस स्वयं को शांत बनाए रखें और बाधाओं को पार कर जाएंगे। इस दौरान आप निवेश करना कई बार देखिए आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। तो ये बात आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहती है कि अगर आपने कुछ निवेश किया हुआ था पहले कुछ समय में तो उससे आपको मुनाफे के योग बन रहे हैं। आपका मजाकिया स्वभाव है और आपका जो मेलजोल करने की जो क्वालिटी है वो आपको लोकप्रिय बनाती है और इसी दौरान आपकी इन दो दिनों में कुछ जगहों पर लोकप्रियता में इजाफा होगा। कुछ विदेश से कोई खास खबर मिल सकती है, व्यावसायिक प्रस्ताव मिल सकता है और अगर आप विदेश से जुड़े हुए हैं किसी भी तरह से तो अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। इस दौरान आप जो जो जातक करियर के क्षेत्र में या किसी सामाजिक कार्य से आप जुड़े हैं तो वहाँ आप दान पुण्य करने का मन बना सकते हैं, दान पुण्य कर सकते हैं। तो अगर ऐसी स्थिति आती है तो अपने दिल की सुनिए, अगर दिल कहता है दान करने के लिए तो ज़रूर करें। और क्योंकि एक तो ये पुण्य का काम है, जितनी खुशी लेने वाले को होती है उतनी ही खुशी देने वाले को होती है। देखिए पुण्य हमेशा व्यक्ति दूसरों को देने के लिए नहीं, अपनी खुशी के लिए करता है कि उसको संतुष्टि मिल सके, कि उसने किसी की मदद की या उसको उस पुण्य का लाभ मिल सके। अपना जो करियर की बात करें तो अपने काम पर अपना पूरा ध्यान केंद्रित करने के साथ ही आप अपनी हर परेशानी को हल कर पाएंगे। बस अपने काम को पूरे मज़े से करें, अपना आत्मविश्वास ऊंचा रखें, काम के बोझ को आसानी से उठाने की कोशिश करें। अगर आपको कोई परेशानी आती भी है तो भी आपको मार्ग से नहीं हटना है, अपने मार्ग पर डटे रहना है। अगर आप अपने व्यवसाय को अपने दिमाग में सबसे ऊपर रखेंगे तो अपनी हर परेशानी को आप दूर कर सकते हैं, हर मुश्किल को पार कर सकते हैं। तो इसी तरह से बस फोकस रहना है, इसको कहते हैं अपने लक्ष्य की तरफ आपको फोकस रहना है। कुछ ऐसी स्थितियां भी हो सकती हैं कि आपका मन जो है अचानक से कुछ भौतिक वस्तुओं की तरफ हो सकता है, कुछ सर्वश्रेष्ठ वस्तुएं चाहने का, जीवन में प्राप्त करने का। और इन चीज़ों को पाने के लिए आपको सबसे पहले काबिल होना है।
इसीलिए अगर आपकी जेब अलाउ करती है तभी आप ऐसी चीज़ों पर खर्चा करें। अगर आप किसी कार्यालय में काम करते हैं और आप ये पाएंगे कि कंपनी की ओर से कोई अलग से काम भी आपको दिया जा सकता है, उसके लिए आपको अलग से कुछ इनाम भी मिल सकता है, वेतन वृद्धि हो सकती है, प्रोत्साहन दिया जा सकता है। तो आप इस दौरान कुछ ऐसे कामों का हिस्सा बन के अपनी आय को बढ़ा सकते हैं। आमदनी के साथ साथ देखिए आवश्यकताएं भी बढ़ती हैं, घबराएं नहीं, हर काम को बस अच्छे से हैंडल करें। आप बहुत परिश्रमी हैं, आप बड़ी ही चतुराई से हर चीज़ को ठीक से कर सकते हैं। और आपकी राशि का स्वामी बुध, वो भी आपके लिए इस दौरान आपके तीसरे भाव में बैठेंगे तो वो भी आपके लिए अच्छे रिजल्ट्स देंगे। अब बात करते हैं प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन की। तो ये जो समय है, एक तो नए रोमांच के लिए अच्छा है, ज़िंदगी को रंगों से सरोवर करने के लिए बहुत अच्छा है, खुश मिजाज मन को बना देगा। साथी के साथ बाहर जाकर कुछ समय व्यतीत कर सकते हैं, जिससे ना केवल उमंगों से बल्कि प्रेम से भी जीवन भर जाएगा। एक दूसरे को समझने का मौका मिलेगा। न्यूली मैरिड के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल है, प्रेम में गोते लगाने का ये समय है। पारिवारिक जीवन भी आपके लिए इस दौरान ठीक ठाक रहेगा। और स्वास्थ्य की दृष्टि से देखें तो स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा। अगर आपका बीपी की समस्या है तो तनाव को कम करने का प्रयास करें। बीपी वरना आपका या तो हाई या लो हो सकता है। सेहत को ठीक करने के लिए अपने व्यायाम पर ध्यान दें और पौष्टिक आहार लें। तो स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखना है, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। अगर शिक्षा की बात की जाए, विद्यार्थियों की बात की जाए तो उनके लिए अनुकूल समय है। सबसे अधिक अनुकूल समय ये विद्यार्थियों के लिए है, तो अपनी पढ़ाई पर आपको बिल्कुल फोकस बनाकर रखना है। तो कुल मिलाकर ये दोनों ही दिन आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहेंगे। इस समय अवधि में अपने कामों पर ज़्यादा ध्यान देना है, बेकार की बातों में समय व्यर्थ नहीं करना है। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।